दोस्तों, इस वीडियो में आज चार स्टॉक हम साथ में डिस्कस करने वाले। आज हम wipro लिमिटेड को डिस्कस करेंगे, साथ में यहाँ पे हम ttml को डिस्कस करेंगे, यानी Tata tele service Maharashtra limited को। इसके अलावा अगर हम देखें तो यहाँ पे आज reliance power को डिस्कस करेंगे, एक और कंपनी को डिस्कस करने वाले जो बहुत ही ज़बरदस्त बोनस देने जा रही है। wipro की बात करें, स्टॉक बहुत ज़्यादा करेक्ट हो चुका है पिछले एक साल में। अब wipro की ही बात नहीं है, जितने IT share है सारे के सारे दबाव में, और इसके पीछे वजह है कि इनका बिजनेस जो है वो ग्लोबल मॉडल है। आप देख सकते हो कि इंडिया के अलावा इनका जो बिजनेस है वो यूरोपियन कंट्रीज़ में है, यूएस में है, और वहाँ पे तो बहुत सारी प्रॉब्लम चल रही है। इस वजह से काफ़ी ज़्यादा जॉब कट्स भी हो रहे, नए फ्रेशर्स को आधी सैलरी के ऊपर वापस उनको कंपनी में ज्वाइनिंग दी जा रही है। तो ये जो सारी बातें इस वजह से दबाव देखने को मिल रहा है। लेकिन क्या यहाँ से एक बाउंस बैक की संभावना बन रही है? तो wipro से कुछ बड़ी अपडेट निकल के आ रही है जिनको हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। reliance power की बात करें तो यह अनिल धीरूभाई अंबानी की एक महत्वाकांक्षी कंपनी है, क्योंकि अनिल धीरूभाई अंबानी की दूसरी कंपनियां तो ऑलरेडी डूब चुकी है, नीलाम हो चुकी है। ऐसे में अब अनिल धीरूभाई अंबानी के पास सिर्फ reliance power और रिलायंस इंफ्रा को ही आगे लेके जाने का एक जरिया बचा है, और इसीलिए यहाँ पे इसकी संभावना काफ़ी पॉजिटिव बनी हुई है। तो यहाँ पे कुछ बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, उसको डिस्कस करेंगे। इसके अलावा अगर आप देखें, टाटा टेली सर्विस महाराष्ट्र लिमिटेड ने कमाल किया, इसको एक बहुत ही शानदार अवार्ड मिला है और पिछले कुछ दिनों से स्टॉक में अपर सर्किट लगने लगे हैं। वैसे स्टॉक बहुत नीचे आ गया है, ऊपर के लेवल से लोगों को भारी नुकसान भी हुआ है, लेकिन यही एक छोटा पेनी स्टॉक है जो एक समय सिर्फ दो रुपये के आसपास था कोविड काल में और तीन सौ तक चला गया था। अब क्या फिर से वैसे ही रिटर्न देगा? तो इन सारी बातों को जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। सबसे पहले wipro लिमिटेड की बात करें तो 367 पर क्लोजिंग दी है, पॉइंट फाइव परसेंट की गिरावट देखने को मिली थी हमें। अब यहाँ पे देख सकते हो पिछले पाँच दिन के हिसाब से देखें तो पॉजिटिव रिटर्न है करीब थ्री पॉइंट वन सिक्स परसेंट का, और स्टॉक ऐसे काफ़ी ज़्यादा गिर भी चुका है ऊपर के लेवल से। आप देख सकते हो स्टॉक एक समय सेवन हंड्रेड की हाई बना चुका है, इस समय थ्री हंड्रेड सिक्सटी सेवन के आसपास है। तो ऊपर के लेवल से देखें तो बहुत ज़्यादा गिरावट हो चुकी है। यहाँ पे एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, wipro लिमिटेड और यूएस बेस्ड कंपनी अलाइड की पार्टनरशिप हुई है। वैसे ये 2018 से ही इनकी पार्टनरशिप थी, लेकिन इसका जो एग्रीमेंट था वो खत्म हो रहा था 31 दिसंबर 2023 को, लेकिन इसको आगे बढ़ा दिया गया, यानी 2028 तक के लिए इस कंपनी की इनकी जो बिजनेस पार्टनरशिप है फिर से बढ़ चुकी है। और इसके लिए अलाइड को करीब 965 मिलियन रुपीज डॉलर पे करने होंगे wipro को। तो यहाँ पे जो बिजनेस पार्टनरशिप दोनों की हुई है, जिसमें देख सकते हो कि इसको फिर से एक्सटेंड किया गया 2028 तक के लिए, तो इस साल के लिए 147 मिलियन डॉलर दिए जाएंगे wipro को। इसके अलावा देखें तो आने वाले समय में इनको और भी देने होंगे, जैसे आप देखें तो टोटल इनकी जो अगले साल 154 मिलियन डॉलर देने होंगे, उसके अगले साल फिर 162 मिलियन डॉलर देना होगा, और उसके बाद में अगले साल 170 मिलियन डॉलर देना होगा, और उसके बाद में 332 मिलियन डॉलर देने होंगे ईयर एंड जो 2026 तक। तो इस तरह से देखें तो ये हर साल इनको रकम चुकानी है wipro को। लेकिन अगर ये एग्रीमेंट तोड़ देते हैं तो wipro को इनको 316 मिलियन डॉलर एक हर्जाने के तौर पे भी देना होगा। तो ये काफ़ी अच्छी डील है जिसमें wipro को बहुत सारा बेनिफिट होने वाला है। सबसे बड़ी बात यह है कि इस समय IT sector बहुत ज़्यादा दबाव में है और इसके रास्ते भी निकाले जाए, किस तरह से खर्च में कटौती की जाए। तो इसलिए wipro ने फैसला किया कि जो उनके फ्रेश एम्प्लॉयज है जिनको कंपनी जॉब देने वाली थी, उनका जो पैकेज था वो 6.5 लाख प्रति वर्ष के हिसाब से था। लेकिन अब कंपनी ने उन एम्प्लॉय से कहा है क्या आप 3.5 लाख प्रति वर्ष के हिसाब से अपने पैकेज को स्वीकार करेंगे, यानी एक तरह से जो पैकेज है उसको आधा कर दिया गया है। क्योंकि सबसे जो बड़ी बात है कि खर्च बढ़ रहे हैं कंपनी के, और कंपनी को चलाने के लिए ज़रूरी है कि किसी भी तरह से हर जगह से कटौती करके पैसे बचाए जाए। तो यहाँ पे देख सकते हो कि इस फैसले की बहुत ज़्यादा निंदा भी हो रही है, लेकिन ज़रूरी है कंपनी को आगे बढ़ाना है तो एम्प्लॉयज़ को कम पैसे में आना होगा। और जैसे ही माहौल अच्छा बनेगा तो हमेशा से wipro तो अब एम्प्लॉयज़ के लिए एक तरह से देखें तो सबसे ज़्यादा फेवरेट कही जाती है, और एम्प्लॉयज़ को हमेशा बहुत सारा बेनिफिट देते हैं, लगातार उनको बहुत सारे शेयर अलॉट करते हैं और उन शेयर के माध्यम से बहुत सारा पैसा उनको मिलता है। तो इस समय जो माहौल बिगड़ा हुआ है तो उनके पास दूसरा रास्ता नहीं है। तो ये फैसला wipro ने किया जिससे आने वाले समय wipro की राहत थोड़ी सी आसान हो सकती है, उनको धंधा करने में कुछ मुश्किल हुआ वो उसमें कमी हो सकती है। यहाँ पे देख सकते हो टिप्स टू ट्रेड की तरफ से अभिजीत का कहना है कि wipro में इस समय देखें तो दावा जो है थोड़ा सा डावाडोल दिख रहा है, स्टॉक गिर सकता है नीचे, थोड़े और गिरावट हो सकती है। वैसे जो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है 373 का है और सपोर्ट है वो 360 का है। फिलहाल अगर 360 के सपोर्ट के साथ में इसमें खरीदारी करते हैं तो आने वाले समय में इसके 390 और फिर 404 के टारगेट भी देखने को मिल सकते हैं नियर टर्म में। तो कुल मिला के 360 के सपोर्ट के साथ में खरीदारी की सलाह की दी जा रही है यहाँ पे। वैसे अगर आप wipro के कारोबार की बात करें wipro के, तो लगातार आपको बढ़ता हुआ दिखाई देगा। 2018 में देख सकते हो जिनका रेवेन्यू 54,487 करोड़ के आसपास था, जो 2022 में बढ़ के 79,312 करोड़ के आसपास पहुंच गया। यानी पिछले पाँच साल में भी ज़बरदस्त रेवेन्यू बढ़ा है, लेकिन कुछ पिछले दो क्वार्टर से थोड़ी सी तकलीफ देखने को मिल रही है। अगर हम नेट प्रॉफिट की भी बात करें तो 2018 में 8002 करोड़ रुपीज़ के आसपास था, जो 2022 में बढ़ के 12,237 करोड़ तक पहुंच गया है। तो लगातार रेवेन्यू प्रॉफिट तो बढ़ रहा है और लग रहा है कि आने वाले समय ये मुसीबत भी निकल जाएगी और फिर wipro में तेजी का दौर शुरू हो सकता है। तो नजरिया लॉन्ग टर्म का लेकर wipro में निवेश किया जा सकता है इस लेवल पर। चलते हैं reliance power की तरफ। 11.20 पर इसकी क्लोजिंग थी। स्टॉक काफ़ी अच्छा दौड़ा, लगभग नौ रुपये से स्टॉक ने दौड़ना शुरू किया, अभी इलेवन तक आ चुका है। 3.70% की शानदार तेजी देखने को मिली है। और आप ये देख ही सकते हो कि पिछले पाँच ट्रेडिंग सेशन में 18% स्टॉक दौड़ चुका है, यानी निचले लेवल से ज़बरदस्त रिकवरी देखने को मिल रही है और स्टॉक फिर से दौड़ना शुरू हो चुका है। अब reliance power की बात करें तो ये कोविड काल में वन रुपीज़ के आसपास स्टॉक था जो 25 तक चला गया था। एक तरह से मल्टी बैग रिटर्न दिया था इसने, लेकिन अब स्टॉक ऊपर के लेवल से काफ़ी करेक्ट भी हो गया, लेकिन फिर दौड़ना भी शुरू हो चुका है। यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी लोगों के सवाल निकल के आते हैं कि इनका जो बांग्लादेश का जो पावर प्रोजेक्ट था मेघना पावर स्टेशन का, क्या वो कहाँ तक पहुँचा। तो आप देख सकते हो कि जो लेटेस्ट अपडेट है कि जो इनका बांग्लादेश में इन्होंने जो प्रोजेक्ट शुरू किया है गैस फ्यूल पावर स्टेशन मेघना घाट नारायणगंज में, यह प्रोजेक्ट फिलहाल अभी कंस्ट्रक्शन के दौर में है और जल्द ही ये प्रोजेक्ट पूरा होगा और उसके बाद में इससे जो भी बिजली का निर्माण होगा उससे reliance power को बहुत सारा बेनिफिट होने वाला है। फिलहाल स्टेज का स्टेटस है वो कंस्ट्रक्शन के दौर पर है और जल्दी जो ये निर्माण कार्य पूरा होगा। ये 750 मेगावाट का जो प्रोजेक्ट है, इसके बाद में reliance power के कारोबार में एक काफ़ी अच्छी वृद्धि हो सकती है। तो अभी फिलहाल अंडर कंस्ट्रक्शन है और जल्दी ये पूरा होता हुआ दिखाई देगा। इससे पहले देखें तो बांग्लादेश में इस समय बिजली की बहुत ज़्यादा समस्या है, और इंडिया से बिजली सप्लाई की जा रही है अदानी पावर की तरफ से। जो उनका झारखंड में पावर प्रोजेक्ट था वो अभी आप देखो छः तारीख से ही उसका बिजली का डिस्ट्रीब्यूशन शुरू हो चुका है और ऐसे में वहाँ पे इस प्रोजेक्ट की भी खासी डिमांड है और इसलिए कोशिश करें कि जल्द से जल्द ये प्रोजेक्ट पूरा हो। वैसे अगर आप देखें तो Reliance power thermal power plant और गैस हाइड्रो प्रोजेक्ट भी कर रहे हैं। इसके अलावा कंपनी के देख सकते हैं कि विंड और सोलर प्रोजेक्ट भी है और इसीलिए इस कंपनी का भविष्य काफ़ी उज्जवल लग रहा है, क्योंकि सरकार ने अब जो नई पॉलिसी लाई है, अब आप देखो जो भी नया थर्मल पावर प्लांट शुरू होगा उसके लिए मैंडेटरी है कि कम से कम फोर्टी परसेंट उनको जो ऊर्जा का निर्माण करना है उसके लिए ग्रीन एनर्जी का सोर्स इस्टेब्लिश करने होंगे, चाहे विंड एनर्जी हो या सोलर एनर्जी, तभी थर्मल पावर प्लांट वो शुरू कर पाएंगे। तो एक अप्रैल दो हज़ार तेईस से ये नया नियम लागू हुआ है। तो ऐसे में अब reliance power के लिए मुसीबत नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी कंपनी विंड और सोलर एनर्जी में काम कर रही है, तो वो नए थर्मल पावर प्लांट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, उनको जल्दी यहाँ पे परमिशन मिल सकती है। तो कुल मिला के एक तरह से गोल्डन पीरियड शुरू हो सकता है ऐसी कंपनियों का जिनके पास पहले से ही ग्रीन एनर्जी के सोर्सेज है, उसमें reliance power एक मुख्य भूमिका निभा सकती है। और अनिल अंबानी के पास फिलहाल एक ही कंपनी है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि एक अप्रैल दो हज़ार तेईस से ये नियम लागू हुआ है और ये इकतीस मार्च दो हज़ार पच्चीस तक चलेगा और तब तक जो भी थर्मल पावर प्लांट के लिए अगर कोई परमिशन लेंगे तो उनको ये नियम के तहत ही आना होगा। तो कुल मिला के रिलायंस के लिए काफ़ी अच्छी खबर निकल के आ रही है। इसके अलावा देखें तो रिवेन्यू कंपनी का पिछले एक साल में बढ़ा है। दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में देख सकते हो one thousand seven hundred ninety six crore के आसपास था, जो दिसंबर दो हज़ार बाईस में बढ़ के one thousand eight hundred eighty six crore के आसपास पहुंचा। तो पिछले एक साल में रेवेन्यू आपको बढ़ता हुआ दिखाई देगा। कंपनी के लॉस में कमी आई है। आप देख सकते हो दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में ninety seven point two two crore के आसपास लॉस था, लेकिन मार्च में सिक्स हंड्रेड फिफ्टी एट करोड़ का भारी लॉस हुआ। इस बार दिसंबर में टू हंड्रेड नाइनटी करोड़ का कंपनी को लॉस हुआ। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखें तो फिलहाल लॉस बढ़ा है, लेकिन आप देख सकते हो कि मार्च के मुकाबले लॉस कम हुआ है और जल्दी कंपनी का जो लॉस है कम होगा और कंपनी अपने आप को डेट फ्री करने की कगार पे खड़ी है। जल्दी अपने कर्ज को चुका के कंपनी डेट फ्री भी हो जाएगी। ये कोशिश चल रही है अनिल अंबानी को कैसे भी करके कंपनी को कर्ज मुक्त किया जाए। तो ये काफ़ी बड़ा सपना है और आने वाले समय छोटा पेनी स्टॉक कमाल कर सकता है। अब चलते हैं हम टी टी एम एल की तरफ। यह टाटा ग्रुप का एक पेनी स्टॉक है जिसने लोगों को कोविड काल में मालामाल किया था। एक दो रुपये का स्टॉक तीन सौ तक चला गया था, लेकिन उसके बाद में जो गिरावट हुई बहुत ज़बरदस्त और लोगों को भारी लॉस भी हुआ। लेकिन अब स्टॉक निचले लेवल से फिर दौड़ना शुरू हो गया है। आप देख सकते हो सिक्सटी फोर पर क्लोजिंग थी परसों, जहाँ पे फाइव परसेंट का अपर सर्किट लगा और आप देख सकते हो कि ये स्टॉक लगातार दौड़ रहा है। पिछले पाँच दिन में स्टॉक में ट्वेंटी वन परसेंट का ज़बरदस्त रिटर्न देखने को मिला, यानी ये स्टॉक भी reliance power की तरफ तेजी के साथ दौड़ना शुरू हुआ है। और इसके पीछे एक वजह है कि एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ निकल कर आई है। ईटी टेलीकॉम अवार्ड्स दो हज़ार तेईस मिला है यहाँ पे टी टी एम एल को, जिसमें आप देख सकते हो enterprises service provider of the year, इसके अलावा enterprises digital transformation of the year और best customer service of the year के अवार्ड मिले हैं टी टी एम एल को। और ये डिजिटल सर्विस जो है इनकी है ये काफ़ी ज़्यादा पसंद की जा रही है। स्मार्ट इंटरनेट की जो सर्विस है वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो रही है और बड़े-बड़े कॉर्पोरेट हाउस इस समय इनकी जो cloud based internet service provide है जो कर रही है उसको इस समय आजमाया जा रहा है। इसके अलावा अगर आप देखें तो इंटरप्राइजेज सर्विस प्रोवाइडर का जो इनको अवार्ड है ये सेकंड टाइम वापस मिला है। तो कुल मिला के लगातार अच्छे अवार्ड मिल रहे हैं और एक बड़ी अचीवमेंट है ये ttml के लिए, क्योंकि ttml का बिजनेस है बिल्कुल पटरी पे आ चुका है। पहले प्राइस इसीलिए गिरी थी क्योंकि इनका जो टेलीकॉम का बिजनेस था वो काफ़ी ज़्यादा लॉस में चला गया था। कंपनी ने अपने रूप रंग को बदल दिया। अब कंपनी स्मार्ट इंटरनेट की सर्विस प्रोवाइड कर रही है और ये काफ़ी पॉपुलर हो रही है। और इसी वजह से देखें तो इंटरनेट भी सेफ और सिक्योरिटी के साथ आगे बढ़ रही है और ये जो सर्विस है ये आने वाले समय ttml को तेज़ी से आगे लेके जा सकते हैं। वैसे आप देखें तो इसका रिवेन्यू आपको थोड़ा सा कम होता हुआ दिखाई देगा। दिसंबर 2021 में 284 को बीच के आसपास था, जो दिसंबर 2022 में 282 को बीच तक आया, तो थोड़ा सा रिवेन्यू कम हुआ। इसके अलावा कंपनी के लॉस में थोड़ी कमी आई है। दिसंबर 2021 में 302 को बीच के आसपास लॉस था, जो दिसंबर 2022 में घट के 280 को बीच के आसपास है, तो लॉस थोड़ा सा कम हुआ है। लगातार लॉस मेकिंग कंपनी थी, लेकिन अब लॉस कम होने लगा है। तो ऐसे में आने वाले समय ttml कमाल कर सकती है, क्योंकि इनके पास एक काफ़ी अच्छा यूनिक मॉडल है बिजनेस का और टाटा ग्रुप का साथ है, तो आने वाले समय ये स्टॉक भी कमाल कर सकता है और एक नजरिया लॉन्ग टर्म का तो निवेश किया जा सकता है। अब हम चलेंगे उस स्टॉक की तरफ जो आपको बहुत ही शानदार बोनस देने जाता है। हम यहाँ पे बात करें अच्युत हेल्थ केयर लिमिटेड की, 58 पर इसकी प्राइस थी, 5% का अपर सर्किट लगा। पिछले एक महीने में देखिए स्टॉक 42% दौड़ चुका है, बहुत ही ज़बरदस्त रिटर्न दिया है लोगों को। चालीस रुपये का स्टॉक इस समय अट्ठावन के आसपास है। और आप कम देख सकते हो कंपनी देने जा रही है बोनस, वन टू के रेस में कंपनी बोनस देगी। और आप देख सकते हो इसकी रिकॉर्ड डेट भी आ चुकी है। आप देखो 25 अप्रैल 2023 इसकी रिकॉर्ड डेट है, जिसके पहले अगर आपके demate account में शेयर आ जाते तो बिल्कुल आपको बोनस मिल सकता है। तो नजरिया लॉन्ग टर्म का ले, इसमें भी इन्वेस्टमेंट का मौका बनता है और बोनस का फायदा उठाया जा सकता है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे में ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.